हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है इस वीडियो में। देखिए दोस्तों, आपकी जो ये परीक्षा तिथि है UP b.ed एंट्रेंस एग्जाम की, ये आपकी घोषित हो चुकी है। ये परीक्षा जो होगी अब आपकी 9 अगस्त को होगी। देखिए इसी के साथ साथ आपके कुछ डाउट्स है देखिए बीएड फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर से रिलेटेड, जैसे आपके scholarship general OBC SC ST क्या सभी की आती है उसको भी हम देखेंगे इसी में। और इसी के साथ साथ जो अपनी तैयारी में लगे हुए हैं, फ्री सीट के लिए मेहनत कर रहे हैं, लगातार कंटिन्यू तैयारी करते रहे, और उन्हीं के लिए मैं यहाँ पे कुछ टिप्स और बताने वाला हूँ इसी वीडियो में। पहले आज का ये जो न्यूज़ है उसको देख लेते हैं। देखिए ये जो न्यूज़ था, देखिए ये वैसे मुझे रात मिल चुका था, ये जो न्यूज़ थी कि ये आपकी परीक्षा 9 अगस्त को होगी। देखिए यहाँ पे बीएड प्रवेश परीक्षा 2020 अब 9 अगस्त को होगी। देखिए लखनऊ विश्वविद्यालय ने प्रवेश परीक्षा की तिथि बढ़ा दी है। कोरोना के बढ़ते मामले और गृह मंत्रालय के दिशा निर्देश को देखते हुए बुधवार को यह फैसला लिया गया। बता दें कि यह परीक्षा 29 जुलाई को प्रस्तावित थी, तो अब जो ये प्रस्तावित है ये आपकी 9 अगस्त को होगी। ये जो मुझे न्यूज़ थी ये रात साढ़े दस बजे मिल चुकी थी, लेकिन अब मैंने वीडियो नहीं बनाया था क्योंकि जब तक न्यूज़पेपर में ना आ जाए ये न्यूज़ तब तक मैंने वीडियो बनाना उचित नहीं समझा था। इसी के साथ साथ देखिए यहाँ पे ये न्यूज़ है, देखिए न्यूज़पेपर में भी आपकी यहाँ पे देख सकते हैं आप इसको, बीएड एंट्रेंस मेरठ सहारनपुर मंडल में बनने हैं पिचानवे केंद्र। इसी के साथ साथ देखिए यहाँ पे केवल यही दिया गया है कि इसमें कि प्रदेश भर के कॉलेजों में बीएड प्रथम वर्ष में प्रवेश को उनतीस जुलाई को प्रस्तावित एंट्रेंस टेस्ट अब 9 अगस्त को होगा। देखिए इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है, केवल सेंटर के बारे में दिया है कि कहाँ कहाँ पे कितने सेंटर बनाए जाएंगे। इसी के साथ साथ देखिए मुजफ्फरनगर में बताया कि यहाँ पे चार सेंटर बनेंगे और चार में देखिए आपका एक होगा आपका एसडी इंटर कॉलेज, एक होगा आपका एसडी डिग्री कॉलेज, ठीक है, और एक होगा आपका डीएवी कॉलेज देखिए, और एक होगा आपका राजकीय कॉलेज। तो इन चार कॉलेजों में ही आपके सेंटर बने हैं, क्योंकि आपको मालूम है कि अब की बार केवल और केवल गवर्नमेंट जो ये आपके सरकारी और एडेड कॉलेज है उन्हीं में सेंटर बनने हैं। इसी के साथ साथ देखिए यहाँ पे बीएड फाइनल ईयर को लेके या आपके BSc, BA, BCom final year को लेके एग्जाम को लेके देखिए यहाँ पे ये न्यूज़ है। देखिए यहाँ पे यूजीसी ने फाइनल ईयर की परीक्षाओं के लिए प्रस्तावित सिटिंग प्लान भेजा, मास्क पहनना और थर्मल स्कैनिंग अनिवार्य। यानी कि देखिए माना जा रहा था कि एग्जाम नहीं होंगे, फाइनल ईयर को भी प्रमोट किया जाएगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। तो इसको जो है देखिए ये एग्ज़ाम कराने के लिए जो है ये मंजूरी मिल चुकी है। देखिए तो अपनी तैयारी में लगे रहे देखिए। और इसी के साथ साथ यहाँ पे आ, अब इसको देख लेते हैं आपके जो डाउट्स थे या कमेंट्स थे।
दोस्तों अब यहाँ पे बात कर लेते हैं यहाँ पे स्कॉलरशिप के बारे में। देखिए स्कॉलरशिप आपकी गवर्नमेंट और आपकी जो प्राइवेट है किसकी नहीं आती, आपका यानी कि क्लियर और क्लियर जिसकी जिनके फादर की गवर्नमेंट जॉब है, आर्मी पुलिस या किसी भी विभाग में है और आपके फादर गवर्नमेंट जॉब पे है, तो आपकी जो स्कॉलरशिप होगी वो प्राइवेट और गवर्नमेंट में नहीं आएगी बिल्कुल भी। अब देखिए बात करते हैं उनकी कि जिनके फादर किसी गवर्नमेंट जॉब में नहीं है, तो उनकी देखिए यहाँ पे अगर बात करें जनरल ओबीसी एससी एसटी, तो देखिए आपकी जो एससी है और एसटी है इनका तो क्लियर है कि लगभग इनका कि इनका जो स्कॉलरशिप है वो आना ही आना किसी भी वर्ष। देखिए और यहाँ पे देखिए कल एक न्यूज़ आई थी, उसमें बताया था कि जो एस सी एस टी है उनकी स्कॉलरशिप पे अब की बार विचार किया जाए, उनको स्कॉलरशिप दी जाए। और यहाँ पे देखिए अब की बार ओबीसी और जनरल की अभी तक वैसे तो किसी की भी नहीं आई अभी तक स्कॉलरशिप, क्योंकि थोड़ा समय ही ऐसा चल रहा है। लेकिन अगर बात करें 2017 की और 2000 आपका 18 की और 2000 आपका 19 की जो थी देखिए आपकी, तो इसमें जो स्कॉलरशिप है ये लगभग सभी कैटेगरी की इसमें आई थी। इनमें जैसे जर्नल की है तो कभी-कभी कुछ स्टूडेंट की इसमें रुक जाती है, ओबीसी के कुछ स्टूडेंट की रुक जाती है, लेकिन लगभग सभी की आ जाती है प्राइवेट और गवर्नमेंट कॉलेज में देखिए। और इस वर्ष देखिए जनरल ओबीसी एससी एसटी के जो भी कैंडिडेट है देखिए आपके बीएड के फर्स्ट ईयर के जो है देखिए बीएड फर्स्ट ईयर हो या सेकंड ईयर हो, उनका केवल अभी तक जो है पाँच और छः हज़ार रुपये के आसपास उनका केवल अभी स्कॉलरशिप आया, बाकी जो उनका इकतालीस हज़ार कुछ जो आता है वो अभी तक नहीं आया। अब यहाँ पे देखिए जिनके फादर गवर्नमेंट जॉब में है तो उनके लिए केवल एक ही रास्ता है। देखिए अगर आप अपना ये फीस बचाना चाहते हैं तो अपना तैयारी में लग जाए और गवर्नमेंट और आपका प्राइवेट जो है आपका देखिए गवर्नमेंट कॉलेज प्राप्त करे। प्राइवेट में तो आपकी फीस जो इक्यावन हज़ार रुपये होगी वो आपको देनी ही देनी होगी और वापस भी आपकी नहीं आएगी। अब देखिए यहाँ पे बात कर लेते हैं देखिए गवर्नमेंट और फ्री यहाँ पे आपकी जो सीट होती है देखिए यहाँ पे ये गवर्नमेंट और यानी कि आपका फ्री सीट कितनी है, ये है आपकी दस हज़ार पूरे यूपी के अंदर। और आपकी जो प्राइवेट सीट है वह है आपकी दो लाख। और आपकी बार है जो स्टूडेंट वो पेपर देंगे कितने देंगे, लगभग चार लाख तीस हज़ार के आसपास है, तो चार लाख स्टूडेंट आपकी बार पेपर देंगे। तो अपना देखिए ये दस हज़ार सीटें काफ़ी है, तो अपनी तैयारी में लग जाए। ये केवल उन्हीं को मिलेगी जो लगातार तैयारी में बने हैं हुए हैं, तो अपना बिल्कुल भी तैयारी आपको नहीं रोकनी। और यहाँ पे देखिए आपका ये जो सिलेबस है ना, ये आपका देखिए जी के पचास क्वेश्चन फर्स्ट पेपर में, सेकंड में आपका हिंदी है पचास क्वेश्चन, और आपका इसके बाद यहाँ पे थर्ड पोर्शन जो होगा आपका ये रीजनिंग का होगा पचास क्वेश्चन, और ये जो चौथा पोर्शन होता है आपका ये होता है आपके सब्जेक्ट का। तो यहाँ पे देखिए ये दोनों पेपर हो गए, इसके लिए भी फर्स्ट पेपर के लिए तीन घंटा होगा, सेकंड के लिए भी तीन घंटा होगा। देखिए समय काफ़ी है, और अभी भी देखिए जो तैयारी करना चाहते हैं गवर्नमेंट या फ्री सीट के लिए। तो लगभग आपके पास एक महीने का पूरा और पूरा समय है। अगर देखिए आप अच्छे से बुक्स को फोकस करके तैयारी करते हैं तो डेफिनेटली आप गवर्नमेंट सीट निकाल लोगे।